नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Squire Classes में। तो आज हम Hindi के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय के क्वेश्चन होंगे, जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं, कुछ नए क्वेश्चन भी हैं। तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। और उपसर्ग और प्रत्यय की बात करें तो उपसर्ग वे वर्ण या शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पहले जुड़ते हैं और शब्द के अर्थ में परिवर्तन करते हैं। वहीं अगर प्रत्यय की बात करें तो प्रत्यय वे वर्ण या शब्द होते हैं जो किसी शब्द के बाद में जुड़ते हैं और अर्थ को परिवर्तित करते हैं। तो उपसर्ग किसी शब्द या वाक्य मतलब शब्द या वर्ण के पहले जुड़ते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वो किसी शब्द या वर्ण के बाद में जोड़े जाते हैं। तो आज हम क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे उपसर्ग और प्रत्यय के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और लेते हैं अपने पहले प्रश्न को। और पहला प्रश्न हमारा कि प्रख्यात में कौन सा उपसर्ग है, बताना है कि जो प्रख्यात शब्द है इसमें उपसर्ग कौन सा है। क्या इसमें प्रा उपसर्ग है या पा उपसर्ग है या पर उपसर्ग है या ता उपसर्ग है। अगर प्रख्यात का संधि विच्छेद करें तो प्रा प्लस ख्यात बनेगा और प्रख्यात में जो आपका उपसर्ग है वो आपका प्रा उपसर्ग है, यानी आपका ऑप्शन ए जो है प्रा आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न हमारा दूसरा कि प्रमाण में कौन सा उपसर्ग है, यानी प्रमाण में प्रमाण जो शब्द है उसमें किस प्रकार का उपसर्ग है बताना है। क्या पर उपसर्ग है या पा उपसर्ग है या का उपसर्ग है या प्रा उपसर्ग है। तो प्रमाण अर्थात प्रा प्लस माण, यानी कि प्रमाण में आपका जो उपसर्ग है वो आपका प्रा उपसर्ग है, यानी ऑप्शन आपका डी सही है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और लेते हैं अगला प्रश्न। और अगला प्रश्न है तीसरा हमारा कि मूर्खता में कौन सा प्रत्यय है। अब प्रत्यय बाद में जोड़ते हैं, यानी मूर्खता जो शब्द है इसमें प्रत्यय कौन सा है। तो मूर्ख और प्लस ता क्या बनेगा इसका, अगर इसको हम संधि विच्छेद करें तो ये बनेगा मूर्ख और प्लस ता, यानी कि ता आपका बाद में जुड़ा है और यह प्रत्यय है। तो मूर्खता शब्द में जो प्रत्यय है वो आपका ता है, मूर्ख आपका मूल शब्द है और ता आपका प्रत्यय है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न हमारा चौथा कि वत्सल में कौन सा प्रत्यय है। इस शब्द में बताना है कि प्रत्यय कौन सा है। क्या शल प्रत्यय है या अल प्रत्यय है या ला प्रत्यय है या वा प्रत्यय है। अगर वत्सल को देखें हम तो ये बनेगा आपका वत्स प्लस ला, वत्स प्लस ला बनेगा, जिसमें वत्स आपका मूल शब्द है और ला आपका प्रत्यय है। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो होगा आपका सी, यानी ला आपका प्रत्यय है वत्सल शब्द में। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न हमारा पांचवा कि सुहावना शब्द में कौन सा प्रत्यय है। सुहावना शब्द में प्रत्यय बताना है कौन सा है। क्या ना प्रत्यय है या सु प्रत्यय है या आवना प्रत्यय है या हा प्रत्यय है। अगर सुहावना की बात करें तो सुहावना में जो आपका प्रत्यय बनता है वो कौन सा आपको बताना है। तो अगर सुहावना शब्द की बात करें तो सुहावना शब्द में जो आपका प्रत्यय है वो है आपका आवना, यानी सुहावना में आवना प्रत्यय है। शुह आपका मूल वर्ण है और आवना आपका प्रत्यय है, तो आपका बनेगा जो शब्द वो बनेगा सुहावना। तो इस प्रकार का आपका ऑप्शन सी सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न है हमारा, लिखाई शब्द में बताना है कि प्रत्यय कौन सा है। जो है लिखाई शब्द, इसमें प्रत्यय कौन सा है? क्या इसमें आई प्रत्यय है या ली प्रत्यय है या खा प्रत्यय है या आ प्रत्यय है? तो लिखाई शब्द की अगर बात करें तो इसमें जो प्रत्यय है, अगर लिखाई शब्द का विच्छेद करें तो लिख प्लस आई आपका होगा, लिख प्लस आई आपका संधि विच्छेद होगा। लिख आपका मूल शब्द है यानी लिखना जिससे होता है, और आई आपका प्रत्यय है, तो इसमें आपका ऑप्शन ए जो है आपका सही है, आई प्रत्यय है लिखाई शब्द में। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न हमारा कि छलिया शब्द में प्रत्यय बताइए। बताना है कि जो छलिया शब्द है इस शब्द में प्रत्यय कौन सा है? क्या इसमें चा प्रत्यय है या छा प्रत्यय है या ईया प्रत्यय है या छा प्रत्यय है? तो बताना है कि जो छलिया शब्द है इसमें प्रत्यय क्या है। तो जो आपका छलिया शब्द है ये छल और ईया से बना है, इसमें छल आपका मूल शब्द है और ईया आपका प्रत्यय है। तो छलिया शब्द का जो प्रत्यय होगा वो होगा आपका ईया, यानी सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न लेते हैं। और अगला प्रश्न है हमारा कि दुरात्मा में प्रत्यय बताना है। जो आपका शब्द है दुरात्मा, इसमें प्रत्यय बताना है कि कौन सा प्रत्यय है। क्या इसमें दुर्प्रत्यय है, इसमें हल रहेगा, या दुरा प्रत्यय है, या दु प्रत्यय है, या आत्मा प्रत्यय है। तो अगर दुरात्मा की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद होता है वो होता है दुर प्लस आत्मा, दुर प्लस आत्मा। दुर का अर्थ होता है आपका बुरा और आत्मा का मतलब आत्मा यानी प्राण। तो इसमें जो आपका प्रत्यय है वह आत्मा प्रत्यय है। अगर दुरात्मा में प्रत्यय की बात करें तो इसमें आत्मा प्रत्यय है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न है कि प्रतिध्वनि में कौन सा उपसर्ग है। जो आपका शब्द है प्रतिध्वनि, इसमें उपसर्ग बताना है। तो क्या इसमें प्रत उपसर्ग है या प्रा उपसर्ग है या प्रति उपसर्ग है या नी उपसर्ग है। अगर प्रतिध्वनि का संधि विच्छेद किया जाए तो यह बनेगा आपका प्रति प्लस ध्वनि बनेगा, प्रति प्लस ध्वनि बनेगा, जिसमें प्रति आपका उपसर्ग है और ध्वनि आपका मूल शब्द है। तो इसमें आपका उपसर्ग बताना है, तो आपका जो सी आंसर है प्रति आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और दसवां प्रश्न है हमारा कि अधिकार शब्द में उपसर्ग कौन सा है। जो शब्द है आपका अधिकार, इसमें उपसर्ग बताना है, यानी उपसर्ग जो शब्द के पहले जुड़कर अर्थ को परिवर्तित करते हैं। क्या इसमें कार उपसर्ग है या अधि उपसर्ग है या धी उपसर्ग है या आ उपसर्ग है। तो अधिकार शब्द का अगर संधि विच्छेद किया जाए तो यह बनेगा आपका अधि और प्लस में कार बनेगा। तो जिसमें आपका जो कार है ये मूल शब्द है और जो अधि आपका है ये आपका उपसर्ग है। तो यहाँ पर जो अधि आपका है वो सही आंसर है।
चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न हमारा कि धार्मिक में कौन सा प्रत्यय है। अब की बार प्रत्यय बताना है कि जो शब्द है आपका धार्मिक, इसमें प्रत्यय कौन सा है। क्या इसमें का प्रत्यय है या इक प्रत्यय है या मिक प्रत्यय है या धा प्रत्यय है। तो धार्मिक का अगर संधि विच्छेद किया जाए तो ये बनता है आपका धर्म और प्लस में बनता है आपका इक, जहाँ पर धर्म आपका मूल शब्द होता है और इक जो है आपका होता है प्रत्यय। तो धार्मिक शब्द में जो प्रत्यय है वह आपका इक, यानी आपका बी आंसर सही है। लेते हैं अगले प्रश्न को और अगला प्रश्न है कि प्रति उपसर्ग किस भाषा में आया है। अब की बार बताना है कि जो प्रति उपसर्ग है यह किस भाषा में आया हुआ है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में बताना है कि किस भाषा में आया हुआ है आपका जो प्रति उपसर्ग है। क्या यह अंग्रेजी भाषा का है या Hindi भाषा का है या संस्कृत भाषा का है या फारसी भाषा का है। तो अगर प्रति उपसर्ग की बात करें तो यह आपका जो है वो संस्कृत भाषा का है, जो प्रति उपसर्ग है आपका। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से ई प्रत्यय से निर्मित शब्द कौन सा नहीं है। चारों ऑप्शन में बताना है कि जो आपको शब्द दिए गए हैं इसमें कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें ई प्रत्यय नहीं लगा हुआ है। क्या नाली में नहीं है या मंडली में नहीं है या नगरीय में नहीं है या टोकरी में नहीं है। तो अगर ई प्रत्यय की बात करें तो अगर नाली शब्द की बात करें तो इसमें ई प्रत्यय है, ठीक। मंडली की बात करें तो इसमें भी आपका ई प्रत्यय है, मंडल प्लस ई। नगरीय की अगर बात करें तो इसमें नगर प्लस ई होगा, यानी इसमें जो है प्रत्यय वो आपका ई प्रत्यय है। और टोकरी की बात करें तो इसमें ई प्रत्यय है। तो जो हमारा शब्द है नगरीय, इसमें आपका ई प्रत्यय नहीं है और आपका यही आंसर सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि अध्यक्ष, अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग क्या है। अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग बताना है कि कौन सा है। क्या अधि है या अध है या अद है या अत है। अगर अध्यक्ष का संधि विच्छेद किया जाए तो यह बनता है आपका अधि और प्लस में बनेगा आपका अक्ष बनेगा। तो आपका जो उपसर्ग है इसमें अधि है और जो मूल शब्द है वो है आपका अक्ष। तो यहाँ पे आपको उपसर्ग बताना है, तो उपसर्ग हमारा है इसमें अधि और ऑप्शन आपका ये सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा कि संग्राम शब्द में कौन सा उपसर्ग है। आपको फिर से उपसर्ग बताना है कि कौन सा उपसर्ग है। संग्राम शब्द में क्या शन उपसर्ग है या सम उपसर्ग है या सा उपसर्ग है या शत उपसर्ग है। तो संग्राम की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद होता है वो होता है आपका सम और प्लस में आपका होता है ग्राम, जहाँ पे आपका ग्राम मूल शब्द है और सम जो है यह आपका उपसर्ग है। तो आपको उपसर्ग ही बताना था, तो आपका बी आंसर सही है। संग्राम शब्द में आपका सम उपसर्ग है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न है कि सावधानी में कौन सा प्रत्यय है। सावधानी शब्द जो है उसमें प्रत्यय बताना है कि कौन सा है। क्या इसमें आनी प्रत्यय है या इसमें धानी प्रत्यय है या ई प्रत्यय है या नी प्रत्यय है। तो अगर सावधानी शब्द की बात करें तो सावधानी शब्द का जो मूल शब्द है वो होता है आपका सावधान, और सावधान शब्द में जब आपका ई प्रत्यय लगाया जाता है तब शब्द जो बनता है वो बन जाता है आपका सावधानी। तो सावधान मूल शब्द है और जो ई है इसमें प्रत्यय है, और पूछा गया है कि प्रत्यय कौन सा है सावधानी शब्द में, तो इसमें जो प्रत्यय है आपका वो ई प्रत्यय है, यानी ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न हमारा कि ज़िंदगी शब्द में कौन सा प्रत्यय है। जो शब्द है आपका ज़िंदगी, इसमें बताना है कि प्रत्यय कौन सा है ज़िंदगी शब्द में। क्या इसमें ई प्रत्यय है या गी प्रत्यय है या दगी प्रत्यय है या ई प्रत्यय है। तो अगर ज़िंदगी की बात करें तो ज़िंदगी शब्द का जो मूल शब्द होता है वो होता है आपका जिंदा। जिंदा आपका मूल शब्द है और इसमें लगाया जाता है आपका जब गी प्रत्यय, तब यह शब्द बन जाता है आपका ज़िंदगी। तो ज़िंदगी शब्द का जो मूल शब्द है वो जिंदा है और गी इसका प्रत्यय है, और बताना है आपको कि प्रत्यय कौन सा है। तो इसमें जो आपका बी आंसर है गी, वो आपका ज़िंदगी शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है। अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न लेते हैं कि आगमन शब्द में कौन सा उपसर्ग है। आगमन शब्द जो है इसमें उपसर्ग बताना है आपको कि कौन सा उपसर्ग है। क्या इसमें आ उपसर्ग है या ह्रस्व आ उपसर्ग है या आग उपसर्ग है या रस उपसर्ग है। तो आगमन शब्द की बात करें अगर, तो आगमन शब्द का जो संधि विच्छेद होता है वह होता है आपका आ और प्लस में गमन, जिसमें गमन आपका मूल शब्द है और जो आ है आपका यह आपका होता है उपसर्ग। और पूछा गया है कि आगमन शब्द में उपसर्ग क्या है, तो उपसर्ग आपका है दीर्घ आ, यानी कि बड़ा जिसे कहा जाता है आपका उपसर्ग है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और लेते हैं अगला प्रश्न। और अगला प्रश्न हमारा कि रसोईया में उपसर्ग कौन सा है। बताना है कि जो शब्द आपका है रसोईया, इसमें उपसर्ग क्या है। क्या इसमें या उपसर्ग है या ईया उपसर्ग है या आ उपसर्ग है या शा उपसर्ग है। शायद एक क्वेश्चन में हो सकता है कुछ गलती हो गई हो, इसमें शायद प्रत्यय बताना था, यहाँ पे प्रत्यय कर लीजिए, इसमें उपसर्ग नहीं है, इसमें प्रत्यय है। टाइपिंग में कहीं मिस्टेक हो गया होगा, तो प्रत्यय बताना है आपको। तो रसोईया शब्द का जो मूल शब्द है वो होता है रस, और जो इसका उप प्रत्यय होता है वो होता है आपका ईया प्रत्यय, आपका होता है या ह्रस्व ही रहेगा, ईया प्रत्यय होगा। तो रस इसका मूल शब्द है और ईया इसका प्रत्यय है, तो इसका जो प्रत्यय है वो है आपका ईया, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न लेते हैं कि दुकाल में जो शब्द है आपका दुकाल, इसमें उपसर्ग बताना है कि कौन सा है। क्या इसमें Hindi उपसर्ग है या अरबी उपसर्ग है या फारसी उपसर्ग है या उर्दू उपसर्ग है। तो दुकाल शब्द की बात करें तो दुकाल शब्द का जो संधि विच्छेद होता है वो होता है दु और प्लस में काल, जिसमें आपका दु उपसर्ग है और काल आपका प्रत्यय है। और जो आपका दु उपसर्ग है, यह दु उपसर्ग जो है आपका Hindi का उपसर्ग है। तो जो आपका ऑप्शन सही है वो ए ऑप्शन सही है, जो दु उपसर्ग है ये Hindi का उपसर्ग है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है इक्कीसवां कि जो बा शब्द, बा वर्ण है, उपसर्ग किसमें है। बताना है कि चारों ऑप्शन में से बा उपसर्ग किसमें है। तो क्या इस बदबू में है बा उपसर्ग, या बदना में है, या बदौलत में है, या बदहजमी में है। तो अगर हम बा उपसर्ग की बात करें तो बदबू की बात करें तो बद इसमें मूल शब्द है, बू इसमें प्रत्यय है। बदना की बात करें तो बदना मूल शब्द है। बदौलत की बात करें तो इसमें है बा और प्लस में दौलत, इसका जो संधि विच्छेद है वो होता है बा प्लस में दौलत, यानी बा इसमें उपसर्ग है और दौलत इसमें प्रत्यय है, मतलब प्रत्यय नहीं मूल शब्द है। तो बा इसमें उपसर्ग है और बताना है कि किसमें बा उपसर्ग है। तो इसमें बदबू जो बदौलत जो शब्द है इसमें आपका है बा उपसर्ग। बदहजमी की बात करें तो इसमें प्रत्यय है लेकिन उपसर्ग नहीं है। तो आपका जो ऑप्शन सही है वो सी ऑप्शन आपका सही है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न है हमारा कि इनमें से किसमें निर उपसर्ग नहीं है। निर उपसर्ग नहीं है बताना है किसमें। क्या निर्बल में नहीं है, निर्वाह में नहीं है, निःशेष में नहीं है, या निर्देश में नहीं है। तो निर्बल की बात करें तो निर्बल में जो उपसर्ग है वो होता है निर प्लस बल होता है, ये होता है आपका निर और प्लस में बल होता है। वहीं अगर निर्वाह की बात करें तो इसमें भी निर प्लस वाह होता है। निर्देश की बात करें तो निर प्लस देश होता है। लेकिन अगर निःशेष की बात करें तो निःशेष में आपका उपसर्ग नहीं है, निर उपसर्ग नहीं है, इसमें निह उपसर्ग है, यानी जो आपका निह है ये उपसर्ग है, इसमें निर उपसर्ग नहीं है। तो जो आपका ऑप्शन सही है वो सी आपका ऑप्शन सही है, जो निःशेष शब्द है इसमें निर उपसर्ग नहीं है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और अगला प्रश्न है हमारा कि बुरे के अर्थ में प्रयोग होने वाला बद उपसर्ग किस भाषा का है। जो बताना है कि जो आपका बद उपसर्ग है ये किस भाषा का है। क्या यह Hindi का है या अंग्रेजी का है या संस्कृत का है या उर्दू और फारसी का है।
तो अगर बद उपसर्ग की बात करें तो जो आपका बद उपसर्ग है इसका अर्थ होता है बुरा, और बद उपसर्ग आपका उर्दू और फारसी भाषा का है, यानी उर्दू भाषा में भी प्रयोग किया जाता है और फारसी में भी, दोनों में बद उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है। तो आपका जो ऑप्शन सही है वो है उर्दू और फारसी। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न हमारा कि आहट आवट, आहट आवट और आस आदि किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं। यहाँ से एक चीज़ पता चलता है कि जो आहट आवट और आस प्रत्यय हैं यह आपके तद्धित प्रत्यय हैं, ये कंफर्म है। अब बताना है कि किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं, क्या ये भाववाचक हैं या संबंधवाचक हैं या कृतवाचक हैं या कर्मवाचक हैं। तो अगर आहट आवट और आस की बात करें तो ये ऐसे शब्द हैं जिनको ना तो हम, जिनके अर्थ को ना तो हम छू सकते हैं ना देख सकते हैं, बस केवल इन्हें महसूस किया जा सकता है। और जिन चीज़ों को हम फील करते हैं, महसूस करते हैं, वो आती हैं आपके भाववाचक के अंतर्गत। तो जो आपके आहट आवट और आस तद्धित प्रत्यय हैं यह आपके भाववाचक के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न हमारा कि प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग बताना है कि जो शब्द है आपका प्रत्याशा, इसमें उपसर्ग कौन सा है। क्या इसमें प्रति उपसर्ग है या प्रत्या उपसर्ग है या आ उपसर्ग है या प्रा उपसर्ग है। तो अगर प्रत्याशा की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद है वह होता है आपका प्रति और धन में आशा। तो यहाँ पर आशा आपका मूल शब्द है और प्रति जो आपका है यह है आपका उपसर्ग। तो प्रत्याशा शब्द का जो उपसर्ग है वह होता है आपका ए, यानी कि प्रति आपका इसमें उपसर्ग है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न है हमारा कि औपचारिक शब्द में प्रत्यय लगा हुआ है। औपचारिक जो शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय है आपको बताना है। क्या इसमें ईक प्रत्यय है या इक प्रत्यय है या आ प्रत्यय है या का प्रत्यय है, बताना है। तो औपचारिक की बात करें तो औपचारिक का जो संधि विच्छेद होता है वो होता है आपका उपचार और प्लस में आपका होता है इक। जब उपचार और इक दोनों को मिला दिया जाता है तब आपका शब्द जो बनता है वो होता है आपका औपचारिक। और औपचारिक में जो उपचार है यह आपका मूल शब्द है। और अगर यहाँ प्रत्यय की बात करें तो जो आपका इक है यह आपका है प्रत्यय। तो औपचारिक शब्द में जो प्रत्यय लगा हुआ है वो लगा हुआ आपका इक प्रत्यय, यानी ऑप्शन आपका बी जो है ये सही है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न है हमारा सत्ताईसवां कि अनुवाद शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है बताना है। कि जो अनुवाद शब्द है इसमें उपसर्ग कौन सा है आपको बताना है। क्या इसमें आ उपसर्ग है या अनुपसर्ग है या अनुपसर्ग है या अनु उपसर्ग है।
तो अगर अनुवाद शब्द की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद है वो होता है आपका अनु और प्लस में होता है आपका वाद। यहाँ पर अनु की बात करें तो अनु आपका है उपसर्ग और वाद आपका है मूल शब्द। तो मूल शब्द आपका वाद है और अनु जो आपका उपसर्ग है, और बताना है कि उपसर्ग क्या है। तो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है यानी अनु जो है अनुवाद शब्द का उपसर्ग है। अगले प्रश्न पर चलते हैं और अट्ठाईसवां प्रश्न है कि प्रगति में कौन सा उपसर्ग है। आपके पास शब्द है प्रगति, इसमें आपको उपसर्ग बताना है कि कौन सा है। क्या इसमें प्रा उपसर्ग है या पर उपसर्ग है या ती उपसर्ग है या पा उपसर्ग है। तो प्रगति की बात करें तो इसका जो संधि विच्छेद है वो होता है प्रा और धन में गति। जहाँ पर आपका प्रा उपसर्ग होता है और गति आपका मूल शब्द है तो उपसर्ग इसमें बनेगा जो आपका वो बनेगा आपका प्रा, यानी ऑप्शन ए आपका सही है। प्रगति शब्द में प्रा उपसर्ग है और गति मूल शब्द है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हमारा उनतीसवां कि अत्यंत शब्द का संधि विच्छेद करने पर उपसर्ग के रूप में प्राप्त होगा। बताना है कि अगर अत्यंत शब्द का संधि विच्छेद किया जाए तो आपको उपसर्ग क्या मिलेगा इसमें। क्या इसमें अति उपसर्ग मिलेगा या आ उपसर्ग मिलेगा या अत उपसर्ग मिलेगा या अंत उपसर्ग मिलेगा। तो संधि विच्छेद करते हैं अति अत्यंत का, तो इसका जो संधि विच्छेद है वो होता है अति और प्लस में होता है आपका अंत, तो बन जाता है आपका अत्यंत। तो इसमें उपसर्ग जो है वो आपका अति है और अंत इसका मूल शब्द है। तो अति आपका उपसर्ग है और वही आपको बताना था कि उपसर्ग कौन सा है। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है, जो अत्यंत है उसमें आपका अति उपसर्ग है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं और तीसरा और तीसवां प्रश्न है हमारा, और ये हमारा अंतिम प्रश्न है इस सेशन का। तो चितेरा शब्द में प्रत्यय बताना है कि कौन सा है। क्या इसमें ची है प्रत्यय या एरा प्रत्यय है या इरा प्रत्यय है या ता प्रत्यय है। तो चितेरा की बात करें अगर तो जो इसका संधि विच्छेद है वो होता है आपका चित और धन में होता है आपका एरा। जहाँ पर आपका जो चित है यह मूल शब्द है और एरा की बात करें तो एरा आपका इसमें प्रत्यय है और आपको प्रत्यय ही बताना था कि चितेरा शब्द में प्रत्यय कौन सा है। तो चितेरा शब्द का जो प्रत्यय है आपका वो है आपका एरा प्रत्यय, यानी ऑप्शन बी आपका सही है, यानी चितेरा शब्द का प्रत्यय एरा होता है। तो हमारे साथ सेशन को एंजॉय कीजिए और अपनी पढ़ाई को अच्छे से कीजिए और देखते रहिए अपने क्लास को, और अपने नोट्स आपके पास जो भी होंगे उसको भी तैयार करते रहिए। एग्जाम बहुत करीब है सभी लोगों का, और अपना ख्याल रखिए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले क्लास में।